तो पेन और पेपर रेडी है ना? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम में से कई ज़्यादा लोग करते हैं कई ज़्यादा सोशल मिस्टेक्स। ऐसी सोशल मिस्टेक्स जिनको करने से आपकी सोशल अपीयरेंस आ सकती है यहाँ से यहाँ तक। तो आज की वीडियो में मैं आपको उन सोशल मिस्टेक्स के बारे में बताऊंगा जो हम आए रोज़ अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं। तो जो लोग बुक्स पढ़ने के शौकीन हैं उन लोगों के लिए एक बुक लाया हूँ, how to talk to anyone. आप ये बुक पढ़ें अगर आप एक बुक रीडिंग लवर हैं। अगर आप नहीं हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलते हैं अपनी मिस्टेक नंबर वन की तरफ। सोशल मिस्टेक नंबर वन है start conversation before introducing yourself. हाँ जी, communication skills की एक मेन स्किल, communication skills के ऊपर बड़ी डिटेल से एक वीडियो बना दी गई है, आई सेक्शन के अंदर उसका लिंक मैं दे दूंगा, आप जाके एक नज़र उधर भी देख आइए। इसका मतलब है कि आप किसी के पास गए, आपने अपना नाम तक नहीं बताया, आप क्या करते हैं, कहाँ से आए हैं, आपने ख़ुद को सही से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया और उनकी कन्वर्सेशन के अंदर सडनली आपने जंप कर दिया है। बेसिकली आपने जाके एक जोक क्रैक कर दिया है या आपने अपना ओपिनियन एकदम से उनके आगे पेश कर दिया कि अगर दो लोग बात करें आपस में कि यार कल का मैच आपने देखा, आपने जाते ही बता दिया हाँ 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 शाहीन अफरीदी की बॉलिंग बड़ी अच्छी थी। इस तरह नहीं, आपको ख़ुद को एक दफ़ा उनके साथ इंट्रोड्यूस कराना है, आप उनको बताएं कि आप हैं कौन। लेकिन इंट्रोड्यूस कराने से पहले अगर आप एक कॉम्प्लीमेंट दे देंगे तो वो भी एक बहुत अच्छी चीज़ है। कॉम्प्लीमेंट देना वैसे भी एक नेचुरली एक अच्छी चीज़ है कि अगला इंसान खुश होता है कि आपने उसकी तारीफ़ की है। लाइक that आप खुद को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। Hi Arika, my name is Fahad, I am a YouTuber. By the way, the watch in your hand is looking very attractive and I am loving it. So Arika, आपने कल का मैच देखा? बस आपको ये करना है। ये करने के बाद फिर आप अपना ओपिनियन उनको बताएं। तो इसलिए आपको किसी कन्वर्सेशन के अंदर सडनली जंप नहीं करना। और एक और काम पता है जो आपको नहीं करना, वो है हमारी social mistake number two, don't forget other people's name. हाँ जी, ये बहुत ही हार्श मिस्टेक है जिसकी कोई माफ़ी नहीं है। एथिकली अगर आप किसी का नाम भूल जाते हो कि अगर उसने आपको अपना नाम बताया भी है तो वो इंसान आप पे उतना एतमाद नहीं करेगा। पर ये क्यों होता है?
ये इसलिए होता है कि जब भी हम ख़ुद को इंट्रोड्यूस करवाते हैं किसी के साथ तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे इंट्रोडक्शन के बाद ये इंसान अपना इंट्रोडक्शन नहीं करवाएगा, बल्कि हम ये सोच रहे होते हैं कि मैंने भी ख़ुद को इंट्रोड्यूस करवा दिया है, वो भी ख़ुद को इंट्रोड्यूस करवा देगा, इसके बाद मैं इससे क्या कहूँगा। तो ये सोचते सोचते इंसान नाम तक भी भूल जाता है अगले इंसान का, क्योंकि वो उस वक्त कॉन्सेंट्रेट नहीं होता उसकी बात पे। तो हमेशा दूसरों का नाम याद रखिए, इससे क्या होगा कि वो आपको और बाएतमाद समझेंगे। और हमेशा ये जानिए कि आपको क्या कहना है। ये एक सोशल ट्रिक है। अगर आपने किसी का नाम याद रख लिया ना, तो वो आपको काफ़ी स्वीट और काफ़ी हम्बल समझेंगे, और वो इस बात को अपने जहन में लाजमी रखेंगे कि ये स्वीट और हम्बल इंसान अपनी ज़िंदगी में काफ़ी अच्छा होगा। You getting my point Chico? So always remember other people's name, कभी भी उनको भूलिए मत। और एक और काम पता है जो आपको कभी नहीं करना, वो है खुद को खुजाना बंद करें। Stop scratching yourself in public. तो खुद को खुजाइए मत, अपनी कैविटीज़ में हाथ मत दीजिए, अपने कान में, अपने नाक में, अपने दांत में, और वहाँ पे पब्लिक में हाथ मत दीजिए। ये काफ़ी कॉमन मिस्टेक है। आपको लगता है कि यार कौन देख रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा हल्का सा खुजा लेता हूँ, कुछ भी नहीं होता। लेकिन क्या पता कोने में बैठा कोई आपको नोट कर रहा हो या कर रही हो। सो प्लीज़ ख़ुद को खुजाइए मत, अपनी कैविटीज़ में हाथ मत दीजिए, अपने कान, नाक, दांत में और वहाँ पे हाथ मत दीजिए पब्लिकली। अगर आपके ऊपर ऐसी सिचुएशन बन गई है तो आप एक्सक्यूज़ करें और थोड़ी देर साइड पे चले जाएं या वाशरूम चले जाएं। Washroom is the best choice, आप वहाँ पे जाएं और फ्रेश होके वापस आ जाएं। और एक और काम पता है जो आपको नहीं करना, वो है हाँ जी, दांतों को चबाना कम करें, या मैं तो कहता हूँ इसको छोड़ दें। अगर आपको ज़्यादा इसकी आदत है तो सुबह निकलने से पहले इसके अंदर नमक या मिर्च डाल के निकलें, प्रॉमिस करता हूँ आपकी आदत छूट जाएगी। यार डिस्गस्टिंग लगता है अगर आप पब्लिक में खड़े हैं और आप ये वाले काम कर रहे हैं तो आप खुद सोचिए कि आप अच्छे लगेंगे नहीं ना। लाइक कर दें इसी बात पे। फिर पॉइंट नंबर फोर है बैड ऑर्डर्स। आपको घर से निकलने से पहले हमेशा अच्छा सा परफ्यूम यूज़ करना है, बॉडी स्प्रे यूज़ करें, और अपने जब आप दांत ब्रश करते हैं ना तो अपनी ज़ुबान पे भी, अपनी जीभ पे भी उस ब्रश को मारिए। इससे क्या होगा कि आपकी बैड स्मेल्स जो है ना आप में से निकलेंगी और अच्छी खुशबुएं आपके पास आएंगी। और हमेशा बैकअप पे एक वेपन रखिए, और वो वेपन पता है क्या है? च्युइंगम। हाँ जी, ये एक ऐसा गेम चेंजर है जो हमेशा आपकी पॉकेट में होना चाहिए। सोशल मिस्टेक नंबर फाइव है नॉट अंडरस्टैंडिंग द सिचुएशन और not understanding the formality of situation. आपकी लाइफ में डिफरेंट सिनेरियोज आएंगे, आपकी लाइफ में डिफरेंट स्टेजेस आएंगे। वो स्टेजेस फॉर्मल भी हो सकते हैं, कैजुअल भी हो सकते हैं। तो आप किसी भी फॉर्मल ओकेजन पे अपना कैजुअल एटीट्यूड लेके नहीं जा सकते, या किसी कैजुअल ओकेजन पे अपना फॉर्मल एटीट्यूड लेके नहीं जा सकते। हर हर एक ओकेजन का, हर एक जगह का एक अलहदा बिहेवियर होता है। आपको हमेशा ये एनालाइज करना है कि आपकी ऑडियंस कैसी है, या आप जिन लोगों की तरफ जा रहे हो उनको क्या चीज़ पसंद है, वो कैसे लोग हैं, उनके अंदर आपको किस तरह के कपड़े पहन के जाने चाहिए, आपका attitude कैसा होना चाहिए, आपका बात करने का तरीका क्या होना चाहिए। हमेशा उस चीज़ को क्रैक करें कि आप किस जगह पे जा रहे हैं। तो आपको हमेशा अपनी ऑडियंस को एनालाइज करना चाहिए कि आप जिन लोगों से मिलने जा रहे हैं वो स्टूडेंट्स हैं, वो पेरेंट्स हैं, या आपके फ्रेंड्स हैं, या आपके फॉर्मल कुलीग्स हैं, या आप, आप पार्टी पे जा रहे हैं। आपके हर जगह पे जाने का एक बिहेवियर अलहदा होता है, तो आपको हमेशा इस चीज़ को क्रैक करना चाहिए। अगर आप किसी फॉर्मल जगह पे जा रहे हैं तो यूज़ इंडस्ट्रियल वर्ड्स। आप समझ लें कि आप एक सिविल इंजीनियर हैं, तो आप हमेशा जब वहाँ पे जाएंगे तो उनकी यू जो वो वर्ड्स यूज़ करते हैं ना अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उनकी रंग में ढलने की कोशिश करें। इससे क्या होगा कि आपकी अपीयरेंस जो है वो उन पे काफ़ी अच्छी पड़ेगी, कि वो वो समझेंगे कि हाँ यार इस इंसान को इन चीज़ों का पता है। क्योंकि फॉर्मल सिचुएशन में यूज़ होती हैं आपका दिमाग, आपकी skills, आपको अपनी skills शो करवानी पड़ती हैं कि हाँ मुझे इन चीज़ों का पता है। और कैजुअल सिचुएशन में आपको शो कराना पड़ता है अपना दिल। सोशल मिस्टेक नंबर फाइव है टॉकिंग वाइल चूइंग। हाँ जी, खाने के वक्त बोलना। आपको अभी तक मैंने जितनी भी चीज़ें बताई हैं वो कहीं ना कहीं एथिकली भी रिलेट करती हैं। इसका क्या मतलब है कि आप अगर किसी इंसान से बात कर रहे हो, पहले उस खाने को आराम से चबा लें, फिर आप अगले इंसान से अपनी बात करें। अगर आप मुंह खोल के खा रहे हैं और अपनी बात किसी से कर रहे हैं तो उस इंसान का ध्यान आप पर नहीं, उस चने पे जाएगा जो आपके दांत के अंदर अटका हुआ है। तो हमेशा पहले चबा लें और फिर अपनी बात करें। इसी से रिलेटेड जो हमारी नेक्स्ट सोशल मिस्टेक है वो है च्यूइंग वेरी लाउडली। आप मुंह खोल के खा रहे हैं, दैट्स नॉट द वे. आप इस तरह नहीं खा सकते। आप आराम से खाएं, चबा के आराम से मुंह बंद करके इस तरह खाएं, आराम से खाएं, खा लें, फिर अपनी बात उस इंसान से करें। नेक्स्ट सोशल मिस्टेक है इंटरप्टिंग अदर्स। इसका मतलब यह है कि अगर आपसे कोई इंसान बात कर रहा है ना, तो आप उसको बीच में बार बार टोके मत, उस इंसान को अपनी बात मुकम्मल करने दीजिए। Be a good listener. A good listening is a good social skill, a bad listening is a bad social skill, जो इस वीडियो की थीम है। तो हमेशा उनको अपनी बात पूरी करने दें, फिर आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें कि आप क्या चाह रहे हैं। और जो आज का लास्ट पॉइंट है वो है डोंट से एनी नेगेटिव और show off in front of someone. मेरे दोस्तों, क्लासी बनो। क्लासी लोग कभी भी आगे से होकर अपनी अचीवमेंट्स के बारे में नहीं बताते, कभी भी अपने पैसों का शो ऑफ नहीं करते, अपने जूती कपड़ों के बारे में शो ऑफ नहीं करते।
जब तक उनसे अगला इंसान उसके बारे में पता ना करे। तो कभी भी उस चीज़ का जिक्र मत करो जो आप नहीं कर सकते, कभी भी उस चीज़ का शो ऑफ मत करो। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप सबको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कर दें जो इस तरह की मिस्टेक्स करते हैं, और अपनी कीमती राय को कमेंट सेक्शन में लाजमी दीजिएगा। और जाते जाते एक बात को लाजमी याद रखिएगा, you are unique, you are one of kind, cause you are you.